Hi everyone, this is Pawan Sharma. बात करेंगे ट्वेंटी सिक्स ऑफ जून के लिए। मॉर्निंग में निफ्टी को लेकर एक वीडियो पोस्ट किया है हमने, जहां पर हमने निफ्टी को डीपली एनालाइज किया है और उस एनालिसिस के बेसिस पे ये लग रहा है कि निफ्टी का जो टारगेट है वो आराम से करंट स्टेट से कुछ नहीं तो एटीन, सॉरी, सिक्सटीन एट हंड्रेड नीचे गिर सकता है। उस वीडियो को देखना मत भूलिएगा, ये उसका जो है बैनर है, आप चेक कर लीजिएगा और लिंक मैं ऊपर डाल दे रहा हूँ, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें, ये तो हो गया हमारा मिड टर्म का आउटलुक। वहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग कमेंट भी आए जहाँ पर आ, कुछ आ, जो है ट्रेडर्स ने कहा कि मैं अपनी स्टेटमेंट चेंज कर देता हूँ। देखिए लास्ट वीक में याद हो आपको, मैंने कहा था कि जब निफ्टी जितना भी राइज करेगा मैं वहाँ पर पुट बाय करना शुरू करूँगा। तो आपने नोटिस कर ही लिया है कि पुट मेरे यहाँ से शुरू हो गए थे और यहाँ से लेकर अभी तक मैं जो ऑलमोस्ट देखें तो टू फिफ्टी से लेकर थ्री हंड्रेड पॉइंट्स का मेरे पास में जो है वो प्रॉफिट शुरू हो भी चुका है। इनफैक्ट मैंने यहाँ पर जब ये वापस से एक बार राइज किया था और कल भी हर बार मैं जितना बार भी निफ्टी राइज कर रहा है मैं अपनी पोजीशन वहाँ पर बढ़ा ले रहा हूँ, जिसकी वजह से पुट बाइंग में मुझे हेल्प मिलेगा। दूसरी बात, मैंने स्टेटमेंट चेंज नहीं किया है, मैं वेट कर रहा था डाउ जोन्स थर्टी के बुल रन शुरू करने का, अदरवाइज मैं बीरिश ही हूँ। और जितने भी हमारे मेंबर्स हैं उनके पास में अब वो गाली वहाँ से मुझे मिल रही है। लास्ट मंथ में काफ़ी लॉस हो गया हमारा, because मैं सारा का सारा आउटलुक बीरिश लेके बैठा हुआ था। इंडसइंड बैंक में ऑलमोस्ट सब जीरो हो गया, सॉरी और सॉरी आई सी आई सी आई जी आई में, और एस बी आई चलो ठीक है, uh, tata मोटर्स में निकल गए। तो मतलब ओवरऑल मैं कहूँ तो हमारा जो मई का मंथ गया, सॉरी जून का जो मंथ है वो लॉस मेकिंग में ही गया। तो जो मेरा बीरिश आउटलुक है उसकी वजह से लॉस हुआ। लेकिन ये चीज़ थोड़ा सा टाइम लेती है, कभी कभी हम फंस जाते हैं बुल रन के अंदर और उसकी वजह से कभी हमें थोड़ा सा कह सकते हैं लॉस देखना पड़ता है, जो हमने अभी रिसेंट में आपने देखा। लेकिन जब वो राइट मूवमेंट शुरू होगा तो सारा लॉस भी कवर हो जाता है, इनफैक्ट आप उससे डबल ट्रिपल प्रॉफिट में भी आ जाते हैं और वो टाइम अब शुरू हो चुका है। अब हम ये तो हो गया हमारा जो टारगेट जो हम सिक्सटीन एट की बात कर रहे हैं वो उसके लिए शुरुआत हो चुकी है। अब ऐसा कभी नहीं होता, ध्यान दीजिएगा, ऐसा नहीं होता है कि एटीन सिक्स हंड्रेड से गिरे और सिक्सटीन एट हंड्रेड तक नीचे आ जाए, नहीं, मार्केट गिरेगा, हर बार ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, ऊपर जाएगा। तो बहुत सारे आपको जो है उसमें पीक्स भी मिलेंगे, जो हाई मिलेंगे। हर हाई पे आप अपनी जो है पुट सेल कर सकते हैं, सॉरी पुट बाय कर सकते हैं और कंफर्टेबली आप अपना प्रॉफिट निकाल लेंगे, because इसके बाद में काफ़ी अच्छी जो डाउन मूवमेंट है वो हमें देखने को मिलेगी। अब अगर आप यहाँ देखें इंट्राडे के लिए, और गाइस जो भी लेवल मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ ये बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। Still you are taking any trade on these levels, then you must consult with your financial advisor before taking those. और गाइस अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है, नए यूज़र हैं, तो बिना सब्सक्राइब किए वीडियो को आगे मत बढ़िएगा। आपके चैनल को हमारे सब्सक्राइब करने से बहुत सपोर्ट मिलता है। और लाइव सपोर्ट के लिए टेलीग्राम पे ज्वाइन करते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। मंडे जो कि कल रहेगा, हम एक छोटा सा प्रोग्राम रख रहे हैं तीन दिन का और थ्री आवर्स का, तो उसमें हम जो है आपको स्विंग ट्रेड सिखाएंगे, तो उसके लिए भी आप एनरोल कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और एज अ मेंबर ज्वाइन करने के लिए सब्सक्राइब बटन के साथ में ज्वाइन बटन है, उस पर क्लिक करके आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं फॉर एक्स्ट्रा सपोर्ट। अब ये हमारे पास में जो है मेरे पीछे ये थर्टी मिनट का जो है चार्ट है, इसको चार्ट को यहाँ पे देखिएगा, इधर आप देख रहे हैं ये इस लेवल पे आके इसने रेसिस्टेंस बनाया था, फिर इधर से फिर यहाँ सपोर्ट लिया था, फिर देखिएगा इसका मतलब ये है कि ये जो लेवल है करंट लेवल, इस लेवल से एक बार, जैसे मैंने कहा ना मार्केट ऐसे नहीं गिरेगी, एक बार ऊपर एक बार बाउंस बैक कर सकती है, कर सकती है। अगर ये ब्रेक हो जाता है तो हमारा पहला टारगेट निकल के आएगा 18500 का और सेकंड टारगेट निकल के आएगा 18350 का। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि जो हमारा ये करंट जो एक्सपायर रहेगा इस पे हम 350 के लेवल देख सकते हैं। इन केस ये लेवल हमारा कल निफ्टी ब्रेक कर देती है। और वैसे भी रशिया के अंदर एक नया जो है डेवलपमेंट आया है, फिर से जो है एक कूप आया है, मतलब एक अजीब बात है, वो कहते हैं ना कि आप अपने जो है बगल में सांप पालेंगे तो कभी तो काटेगा, तो वही चीज़ हुआ। जिस प्राइवेट ग्रुप को उन्होंने सपोर्ट किया था आज वही उनके लिए खतरा बन गया है। चलिए वो तो पॉलिटिकल इशू है, हमारा उसमें कोई काम नहीं है। डेमोक्रेसी का यही बहुत अच्छा फ़ायदा होता है कि आपके साथ में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। पाकिस्तान में तो हर साल का हर प्राइम मिनिस्टर के साथ में ये होता ही होता है कि उनको उठा के फेंका जाता है। तो हो सकता है रशिया का जो इवेंट है ये कल मार्केट के ऊपर भारी पड़े, और ऐसा हुआ तो ये दोनों टारगेट हमें हो सकता है कल भी देखने को मिल जाए। उस बेसिस पे हम यहाँ पर ट्रेड लेंगे। अब यहाँ पर इसको 30 मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो ये वाला जो पार्ट है, आज की जो क्लोजिंग है वो 665 की है, 18665 की है। अब कोई भी मूवमेंट आता है एटीन सेवन, सिक्स एटी से लेके 700 के बीच में, मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा कि नीचे ही गिरेगा। ट्रेडर्स हैं और जो प्रो ट्रेडर्स हैं, क्या पता उनको ना फ़र्क पड़े, क्योंकि रशिया का इम्पैक्ट बाकी वर्ल्ड पे अभी ज़्यादा नहीं पड़ रहा है। हो सकता है ये एक अच्छी डेवलपमेंट ही वो ये सोच के चल रहे हों, उस ग्रुप को क्या पता एक्सटर्नल सपोर्ट मिल रहा हो, यू नेवर नो. ये चीज़ हम सोच भी नहीं सकते जिस लेवल पे वो काम कर रहे हैं। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो यहाँ से आपका बाय इनिशिएट भी हो सकता है। एक बार ये लेवल ब्रेक कर दिया, इसको अगर रीअचीव कर लिया और नीचे गिरना शुरू कर दिया, वैसे भी आपको याद होगा 18650 को हम एक हफ्ते से सपोर्ट की तरह यूज़ कर रहे हैं, बार बार कह रहे हैं बहुत क्रूशियल लेवल रहेगा। और अगर ये वाला निकल जाएगा तो बहुत बढ़िया वाला आपके साथ में सेल आएगा, जिसमें फर्स्ट टारगेट और सेकंड टारगेट आपका ये रहेगा। और लॉन्ग टर्म टारगेट अगर इसको आपको मैं वन डे टाइम फ्रेम पे दिखाऊं तो लॉन्ग टर्म टारगेट निकल के आ रहा है 15800 के अराउंड, 600 के अराउंड। हालांकि मैं अब ये नहीं कहूँगा, रीज़न बीइंग एक टाइम था जब मार्केट थोड़ा सा वीक था, अब मार्केट वीक नहीं रहा है, मार्केट थोड़ा स्ट्रांग हो गया है, तो इतनी बड़ी फॉल तो नहीं आएगी। आई एक्सपेक्ट दैट कुछ नहीं तो 18600 का फॉल तक जा सकता है मार्केट, लेकिन उसके लिए ये लेवल जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं ये ब्रेक होगा तभी आगे मूवमेंट बढ़ेगी। तो गाइस ये रहेंगे हमारे इंट्राडे आउटलुक फॉर निफ्टी। बात करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी तो पहले ही आ, सेलिंग मोड में आ चुका था, पहले ही वीकनेस शो कर चुका था। लास्ट वीक नहीं, उससे पहले वीक में ही फिफ्टींथ, आई थिंक फिफ्टींथ का जो हमारा एक्सपायरी था वो पहला एक्सपायरी था जब हमने कहा था कि बैंक निफ्टी और financial nifty में सेलिंग आ चुकी है, बस उसको एक लेवल को ब्रेक करना बाकी, उसके बाद में चलना शुरू हो जाएगा। अब वो लेवल कल फाइनली ब्रेक हो सकता है। रीजन बीइंग 43,500 जो है वो लेवल एक स्ट्रॉन्ग लेवल है और जो पहले से ही एक मोड शुरू हो गया है और इसको अगर हल्का सपोर्ट मिल गया तो ये जूम करके जाएगा। आपको क्या करना है, 30 मिनट का टाइम फ्रेम लेना है, नीचे जो लाइन है उसको ऐसे ड्रॉ करना है, तो आपको दिख गया होगा कि ये जो है this is coming around 43,500 और ऊपर का जो लेवल है उसको आप क्या करेंगे, ऐसे कर देंगे, तो ये आपका बन जाता है एक ट्राइंगल पैटर्न ऑन 30 मिनट। हम 30 मिनट को ले रहे हैं इंट्राडे के लिए, ये सिर्फ इंट्राडे मूवमेंट के लिए है। अगर आपको बड़ा आउटलुक लेना है तो यहाँ पर आपको वन डे टाइम फ्रेम लेना पड़ेगा, उसके बाद में आपके पास में थोड़ा सा बड़ा आउटलुक नजर आ जाएगा, मतलब कुछ नहीं तो आपके पास हज़ार दो हज़ार पॉइंट का आउटलुक दिख जाता है। और एक और बात याद रखिएगा, दो तीन हफ्ते पहले हमने एक वीडियो बनाया था बैंक निफ्टी को लेकर, वहां पर हमने बैंक निफ्टी में 6000 का एक टारगेट सोचा था, मतलब जो हमारा रेक्टेंगल पैटर्न था उसके बेसिस पे निफ्टी सॉरी बैंक निफ्टी 6000 पॉइंट नीचे गिर सकती है, विच मीन्स 44,000 से कहां तक जा सकती है, 44 से 38,000 तक जा सकती है। पहले ये आपको लग रहा होगा कि ऐसी अनरियलिस्टिक है और यकीन नहीं हो रहा था, लेकिन देखिए जो पैटर्न्स पे काम करते हैं, जिसको आप प्राइस एक्शन बोलते हैं, या फिर आप जो एक टेक्निकल टूल्स होते हैं, इंडिकेटर्स नहीं, जो एनालिसिस टेक्निकल टूल्स होते हैं, ये काम करते आए हैं, करते रहेंगे, इनको कोई मशीन लैंग्वेज चेंज नहीं कर सकती। उसके बेसिस पे भी 6000 का ही रन बन रहा है, तो उसको देखते हुए अब आप धीरे धीरे हर राइज के साथ में पुट बाय करते रहेगा, एक बार में मार्केट कभी नहीं गिरेगा, बाउंस फिर नीचे, फिर बाउंस फिर नीचे, ऐसे बनेगा। अब जो करंट क्लोजिंग है, इसको मैं करंट क्लोजिंग पे देखता हूं कहां पर है। इस टाइम जो करंट क्लोजिंग है वो फोर आपका है 622 का, 622, 43, 43, 622। आ, जो अगर नीचे आता है किसी रीजन की वजह से तो 43 650 से लेके 700 का लेवल हमारे लिए ऊपर की तरफ, मतलब सॉरी ऊपर जाता है किसी रीजन की वजह से, तो हमारे लिए बाय इनिशिएट करेगा। यहाँ पर आप कॉल बाय कर सकते हैं। वैसे तो मैं कहूँगा कि फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड के नीचे भी आप सेल कर सकते हैं, बट एक बार क्या होगा, जब पहला जो पाँच दस मिनट होगा ना, तो अगर रशिया वाला इंपैक्ट पड़ेगा तो पहले पाँच मिनट में जूम करके बैंक निफ्टी गिरेगा, और जब वो ऐसे गिरेगा तो क्या होगा, फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड को टच करेगा। बहुत से लोगों का टारगेट होगा फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड से भागेगा। उसके बाद जब वो भागे ऊपर या नीचे गिरने के बाद उसको अटेम्प्ट करे, उस अटेम्प्ट पे चाहे वो आपका 550 बने, 600 बने, 650 बने, 480 बने, उस लेवल पे आप अपना ट्रेड ले सकते हैं। बड़े एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊं मैं, जो मुझे कल लग रहा है वो ये लग रहा है कि कल आप 920 वाला स्ट्रेटजी भी ले सकते हैं। 920 वाली स्ट्रेटजी होती है जहां पर मार्केट, जहां पर banknifty ट्रेड करेगा उसी का कॉल बाय करो, उसी का पुट बाय करो एंड भूल जाओ। तो उससे क्या होगा, एक लेवल ऊपर जाएगा, एक लेवल नीचे आएगा, तो जो भी आपका फेवर में जाएगा वो आपको ज़्यादा प्रॉफिट प्रोवाइड करेगा, जो आपके अगेंस्ट में जाएगा लो करेगा। बाकी ये दो लेवल हम अगर आप लेवल के बेसिस पर ट्रेड करते हैं तो 650 और 500 को ब्रेक होने के बाद में banknifty ट्रेड किया सकता है कल के लिए। स्टॉक सिलेक्शन में हमारा पहला पिक रहेगा ऑरो फार्मा। ऑरो फार्मा को अगर आपको देखना है, थोड़ा सा इसको स्क्वीज करके देखिएगा, यहाँ पर आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा कि हम क्यों पिक कर रहे हैं। देखिएगा यहाँ पर ऑरो फार्मा के पास में काफ़ी लंबे टाइम से रेसिस्टेंस रहा है और अगर ऑप्शन चेन की बात करें तो 700 के अराउंड उसके पास में ऑप्शन चेन का भी रेसिस्टेंस है और वैसे भी प्राइस का भी रेसिस्टेंस है। तो अगर उसको देखेंगे तो यहीं पे उसको रेसिस्टेंस फेस होगा, लेकिन ये कोई गारंटी नहीं होती कि ऑप्शन चेन 700 का रेसिस्टेंस मानेगा ही मानेगा। इसको अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तो ये ब्रेकआउट कहलाएगा और यहाँ पर आपका बाय इनिशिएट होगा। इन केस जो हमारे ट्रेडर्स हैं उनको लगेगा कि नहीं नहीं ये ऑलरेडी काफ़ी राइज कर चुका है, उसके बेसिस पे अगर उनको सेलिंग मोड समझ में आता है तो यहीं पर सेल बन जाएगा। तो आप उसको सेल ऑन राइज भी कर सकते हैं, अदरवाइज 695 को अगर ब्रेक करता है तो भी आपके लिए अच्छा बनेगा। ग्लेनमार्क भी आप चूज कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ ऑरो फार्मा। उसके बाद हमारे पास में अपोलो टायर है। अपोलो टायर क्या कर रहा है, अपोलो टायर में 2-3 दिन से काफ़ी अच्छी मूवमेंट आ रही है और अपोलो टायर में देखेंगे यहाँ पर जो लेवल है ये 420 का रेसिस्टेंस है और थोड़ा बहुत सपोर्ट जो मिल रहा है वो 410 का सपोर्ट मिल रहा है और काफ़ी बड़ी राइज ऑलरेडी कर चुका है स्टॉक, 300 से लेके 420 तक जा चुका है। तो हम क्या करेंगे, ये लेवल अगर अपोलो टायर ब्रेक करता है लेकिन जो हमारा ऑटो सेक्टर थोड़ा सा बीरिश मोड में है तो फिर भी हम यहाँ बाय करेंगे और नीचे की तरफ अगर 414 या 412 को ब्रेक कर देता है तो वहीं पर आपका सेल बनेगा इसके अंदर अपोलो टायर के अंदर। अगला स्टॉक है हमारे पास में टोरेंट पावर। टोरेंट पावर में देखिएगा यहाँ पर जो मूवमेंट आया था ये वाला, इसको आप ऐसे देखिएगा, ये सारे लाइंस को ऐसे ड्रॉ कीजिएगा और नीचे वाले लाइंस को ऐसे ड्रॉ कीजिएगा। तो क्या होता है कि यहाँ पर इसको सपोर्ट मिलेगा, ये वाला ऐसे बनेगा, इसको यहाँ सपोर्ट मिलेगा। थोड़ा सा क्लियर बना देता हूँ ताकि आपको आसानी हो ऐसे। तो यहाँ से बाउंस बैक होगा तो बाय इनिशिएट होता है, ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो ये वैसे भी उसका लॉन्ग टर्म सपोर्ट है। फिर इसके बाद एक अच्छा सेल आएगा, उसी के बेसिस पे आपका सेल बनेगा। टारगेट भी यहाँ पर बड़ा रहेगा, एटलीस्ट कुछ नहीं तो 600 का टारगेट आपको टोरेंट पावर में फॉलिंग साइड में देखने को मिलेगा। राइज करता है तो 650, 655 तक जा सकता है, तो उसका बात का ध्यान रखिएगा। तो टोरेंट पावर में ये रीजन रहेगा। Then we have is Axis bank. Axis bank क्या कर रहा है, यहाँ से दो बार ऑलरेडी बाउंस कर चुका है ये वाला लेवल, 950 का एक्सिस बैंक के पास एक माइनर सपोर्ट है जो अब धीरे धीरे थोड़ा सा हटता जा रहा है। तो ये लेवल अगर ब्रेक होता है तो बड़ी फॉल आएगी, जिसके बाद टारगेट ही आपका 900 का हो जाएगा। तो इंट्राडे में ना सही, दो तीन दिन के अंदर अगर आप होल्ड करते हैं अगली एक्सपायरी लेकर, तो शायद आपको 900 के लेवल पुट में मिल जाएंगे। और in case for any kind of bounce back तो यहाँ पर आपका बाय इनिशिएट हो जाएगा, जिसके बेसिस पर सिर्फ इंट्राडे के अंदर आप बाय कर सकते हैं। तो गाइज ये रहेंगे हमारे लेवल फॉर मंडे। और जाने से पहले मैं लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेगा अगली वीडियो में। Until then guys, have a nice day, take care, bye bye.